हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. एक बार मैं फिर से हाजिर हूँ यहाँ पर science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर, जो मैं डेली चैनल पर वीडियो लेकर आती हूँ। 20 क्वेश्चन वो हैं और ये वो क्वेश्चन है जो किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। वीडियो को ज़रूर देखिएगा पूरा, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धूम्रपान यानी कि स्मोकिंग की बात हो रही है। स्मोकिंग करने पर शरीर में ऑक्सीजन की कमी उत्पन्न हो जाती है, क्योंकि इससे क्या होता है, जो स्मोकिंग लोग करते हैं तो दम सा घुटने लगता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसमें क्या होता है, ऑक्सीजन का जो अंश है, ऑक्सीजन की जो सांद्रता है, कंसंट्रेशन है, वो कम हो जाती है। क्योंकि हीमोग्लोबिन के साथ O2 जब जुड़ता है तो पूरी बॉडी में ऑक्सीजन की हमें ज़रूरत होती है। इसकी जगह क्या ले लेता है, कार्बन मोनोऑक्साइड। जब आप धुआं आपके बॉडी के अंदर जाएगा तो कार्बन मोनोऑक्साइड जगह ले लेता है, इसलिए ये कंडीशन रहती है। तो इसका बी ऑप्शन यहाँ पर ठीक होगा। अगला क्वेश्चन है, अब इसका डी ऑप्शन क्यों नहीं सही है, केवल सी, क्योंकि केवल लगा दिया। अगर यहाँ होता सीओ का अंश बढ़ने लगता है कार्बन मोनोऑक्साइड का तो ठीक होता, लेकिन क्वेश्चन में देखिए थोड़ा सा घुमाने के चक्कर में यहाँ केवल लगा दिया। तो इसके बाद यह है, ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में नाक से रक्त क्यों बहने लगता है लोगों के? क्योंकि यहाँ सबसे बड़ा जो वो है वो प्रेशर, दाब, वायु दाब वगैरह, दाब का रोल है सबसे बड़ा। जब पर्वतीय क्षेत्रों पे जाते हैं तो वायु का जो प्रेशर है वो कम होता है, वायु दाब हमेशा कम रहता है और ऊपर की ओर बढ़ने पर, और ब्लड में जो होता है वो प्रेशर बड़ा रहता है। तो इसलिए जो वाहिनियाँ होती हैं, जो रक्त की वाहिनियाँ हैं, उनसे ब्लड निकलने लगता है बाहर की तरफ, है ना। तो ये है वायु दाब जो है कम होने की वजह से, और तो इसका उत्तर ये होगा बाहरी दबाव की तुलना में कोशिकाओं में जो रक्त का प्रेशर है वो ज़्यादा होता है। ए ऑप्शन ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है, अगर मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोन में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है, यानी कि कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है? तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा जो ये जो हार्मोन है पैराथायराइड हार्मोन, ठीक है। ये जो है रक्त फॉस्फेट और उसको कंट्रोल करता है पैराथायराइड। अगला यहाँ पर है कि जब स्त्रियाँ जो हैं पीरियड उनका ख़त्म हो जाता है, रजोनिवृत्ति कहते हैं इसे, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है वो ख़त्म हो जाता है, तो उसके बाद किस हार्मोन का उत्पादन समाप्त हो जाता है? तो एस्ट्रोजन का जो उत्पादन है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि एस्ट्रोजन ही जो महिलाओं में रिप्रोडक्टिव सिस्टम या रिप्रोडक्टिव प्रोसेस जो है उसको बनाए रखता है, तो इसलिए एस्ट्रोजन का जो उत्पादन है वो उस समय ख़त्म हो जाता है। इसमें है अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा इसमें पादप हार्मोन है? तो साइटोकाइनिन जो है ये पादप हार्मोन है, ये जो है पौधों में होता है, और ये सब जो हैं ये इंसुलिन, थायरोक्सिन और एस्ट्रोजन ये ह्यूमन मनुष्यों के हैं, जो एनिमल के समझ लीजिए, और ये पादप के हैं साइटोकाइनिन। ये क्या होता है, ये पौधे को जो है वो बूढ़ा होने से रोकता है, ये कह सकते हैं आप, क्योंकि पौधे में क्या है, ये जो पौधे की पत्तियों में क्लोरोफिल होता है, उस क्लोरोफिल को ख़त्म होने से रोकता है। क्लोरोफिल ख़त्म ना हो और पौधा जो है वो लगातार ग्रो करता रहे, अच्छी ग्रोथ करे, तो इसका ये रोल होता है। अगला यहाँ पर प्रश्न है कि मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो सबसे छोटी होती है और ये माइंड में होती है, ठीक है।
इसको एक मिनट, इसको जो है ये मस्तिष्क के अंदर होती है और ये मटर के दाने के बराबर होती है, ठीक है, मटर के दाने के बराबर। और इसे एक पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं, क्योंकि ये और जितनी भी ग्लैंड है उन सबको कंट्रोल करती है, दूसरी जितनी ग्लैंड है, तो इसीलिए इसे मास्टर ग्लैंड कहते हैं। अगला यहाँ पर प्रश्न है कि कौन सा पादप हार्मोन मुख्यतः फलों को पकाने में, परिपक्वता माने पकाने में जो है उत्तरदायी रहता है, तो एथिलीन है। एथिलीन जो होता है ये जब फल पकने पे आता है तो पौधे के अंदर से ही उत्पन्न होता है ये एथिलीन, और ये गैस की फॉर्म में होती है, ठीक है, याद रखिएगा। ये एक अकेला ऐसा हार्मोन है जो गैस की फॉर्म में होता है, तो ये एथिलीन का रोल रहता है। अगला है कौन सा इसमें पादप हार्मोन नहीं है पूछा है, तो इसमें देखिए साइटोकाइनिन है, एथिलीन है, इंसुलिन तो ह्यूमन का होता है ये हार्मोन, तो इंसुलिन जो है ये नहीं है, इसका सी ऑप्शन ठीक होगा। जिब्रेलिन भी जो है वो पौधों में होता है। अगला यहाँ पर नौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पूछा है इसमें, तो देखिए इसमें देखिए ये तीनों जो हैं वो हार्मोन नहीं, ये इंसुलिन जो है अभी ऊपर आपने देखा ये हार्मोन है, जबकि इन्वर्टेज RNA ascorbic acid ये नहीं है, ठीक है, तो इंसुलिन जो है वो एक हार्मोन है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम दूध के पाचन में सहयोगी है? दूध का पाचन जो है वो रेनिन करता है, रेनिन से दूध का पाचन होता है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर मानव तंत्र में कौन सा, इसमें से कौन से एक पाचक एंजाइम नहीं है, तो गैस्ट्रिन जो है वो पाचक एंजाइम नहीं, हार्मोन है गैस्ट्रिन, ठीक है। ये जो डाइजेस्टिव जितने भी वो होती हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हार्मोन सिक्रीट करता है ये, तो ये एंजाइम नहीं है जबकि हार्मोन है। और ये HCl को सिक्रीट करने के लिए एक्साइटेड करता है जिससे कि डाइजेशन अच्छा सा हो सके, और जो फैट है फैट को जो है वो डिज़ोल्व करने का काम करता है, ये चीज़ें हैं। अगला है बाइल का क्या कार्य है? बाइल जूस जो होता है, जो बाइल जो लिवर से सिक्रीट होकर बाइल डक्ट के थ्रू इकट्ठा होता है, तो उसका क्या काम है? तो उसका काम है यहाँ पर वसा को फैटी एसिड में, जो फैट है फैट को फैटी एसिड में तोड़ देना, ये बाइल का सबसे बड़ा रोल है। इसीलिए जिसकी जो है ये गॉल ब्लैडर निकला हुआ होता है उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है कि जो फैटी चीज़ें हैं उनको मत खाइए, क्योंकि वो डाइजेस्ट ही नहीं होगा, है ना, तो इसीलिए ये बात होती है। अगला है यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? जो मानव के गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है, तो यहाँ पर देखिए रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण करना सही है, शर्करा की मात्रा का नियंत्रण नहीं है, ये तो इंसुलिन का कार्य है भाई, है ना, तो ये नहीं है, इसका बी ऑप्शन यहाँ पर होगा। यूरिया को छान कर बाहर निकालना ये भी बिल्कुल सही है। कई हार्मोन स्रावित करना ये भी ठीक है, लेकिन वही नहीं है शर्करा को यानी कि ग्लूकोज को मेंटेन करना। डायलिसिस क्या है? तो डायलिसिस वही किडनी से रिलेटेड है, वृक्क, ठीक है, वृक्क को किडनी तो कहते हैं, तो किडनी से रिलेटेड है ये। अगर ये किडनी सही वर्क नहीं करती है तो डायलिसिस की जाती है व्यक्ति की। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, मानव का जो है नाइट्रोजनी वेस्ट, नत्रजनी उत्सर्जित उत्पाद यानी कि नाइट्रोजनी वेस्ट जो है वो कौन सा होता है? तो मानव का यूरिया होता है, कहते हैं ना यूरिया सिक्रीट करना है, मतलब टॉयलेट को जो कहते हैं वो ये है। तो अलग अलग नाम है। यूरिक एसिड कहाँ पे कौन सिक्रीट करता है, अमोनिया कौन, ये आप बताना, ठीक है। पक्षी के जो अलग नाम होता है और जो मछली होती है उनके लिए अलग नाम होता है, ये सब आप बताइएगा कि क्या है। मानवों में गुर्दे निम्नलिखित में से किस प्रणाली का अंग है? मतलब गुर्दे जो है, किडनी जो है वो कौन सी ऐसी इनकी जो होता है क्या कहते हैं सिस्टम, उससे रिलेटेड है। तो न्यूट्रिशन से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड नहीं है, एक्सक्रीशन से रिलेटेड है, ठीक है। एक्सक्रीशन ऐसे लिखा जाएगा इंग्लिश में, तो एक्सक्रीशन से रिलेटेड है, एक्सक्रीट करता है। किडनी का क्या काम है? ब्लड से जो वेस्ट पदार्थ है उन्हें छानो और उन्हें बॉडी से बाहर निकालो, पूरा यूरिनरी ब्लैडर वगैरह सब होता है। रेस्पिरेशन जो है वो श्वसन से रिलेटेड है, तो ये एक्सक्रीशन से रिलेटेड। अगला है श्वसन, जब रेस्पिरेशन की क्रिया होती है तो क्या चीज़ उत्पादित होती है? तो भाई एटीपी होते हैं, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट जो होते हैं, एटीपी एनर्जी के रूप में, ठीक है। तो ये इसका उत्तर है यहाँ पर। अगला है श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा कभी भी परिवर्तित नहीं होती? तो वो नाइट्रोजन की कभी परिवर्तित नहीं होती, चाहे हम एक्सक्रीशन करें चाहे इनहेलेशन करें, नाइट्रोजन की वही मात्रा रहती है। 19वां क्वेश्चन है यहाँ पर, हवा में तैरते हुए जितने भी जो छोटे छोटे सूक्ष्म कण होते हैं जो सांस लेने वाले होते हैं, श्वसनीय सूक्ष्म कणों की बात हो रही है, माइक्रो जो बिल्कुल माइक्रोब्स टाइप समझ लीजिए वो होते हैं, तो उनका 5 माइक्रोन से कम का आकार होता है, ठीक है, इतने छोटे होते हैं। 20वां क्वेश्चन है आज का आखिरी क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा इसमें सही है? तो शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से नहीं मिलता नहीं है, किडनी के माध्यम से गुजरता है नहीं, शरीर का सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, क्योंकि क्या करती है, रक्त को छानती है किडनी, तो किडनी छानती है जिससे कि वो नाइट्रोजनी वेस्ट निकाल देती है, तो इसका सी ऑप्शन यहाँ पर ठीक होगा, ठीक है। इसके बाद और भी क्वेश्चन है जो मैं अगली वीडियो में बताऊंगी, फिलहाल यहाँ पर इतने ही क्वेश्चन है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो चैनल पर डेली अपलोड कर रही हूँ मैं, और एक बार चैनल पर विजिट कीजिएगा। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।